सवारी। अरे ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी, एक बार करवा दे बाबा लीले की सवारी। तेरे संग झूम लूं मैं ये दुनिया घूम। काठमांडू वालों जाओगे दुनिया घूमने? बच्चा बड़ा चालाक था, पोस्टर बड़े पढ़ता था, राजपारिक का लगा हुआ है, इनके पोस्टरों से खाटू पटा पड़ा हुआ है, सबके पोस्टर देखा करता था। लेकिन वो ये भी देख रहा था, छोटा सा पोस्टर एक लगा है कि रोमी जी हांगकांग जा रहे हैं और भाई साहब लंदन जा रहे हैं, कोई ऑस्ट्रेलिया जा रहा है। बच्चे ने कहा किस्तों में वर्ल्ड टूर नहीं करूंगा, वीजा कैंसिल हो जाए तो प्रोग्राम कैंसिल हो जाता है। बोले करूंगा, बिना वीजा के वर्ल्ड टूर करूंगा और हवाई जहाज पे नहीं जाऊंगा, इंजन बहुत फेल हो रहा है आजकल, जाऊंगा तो तेरे लीले घोड़े पे बैठ के जाऊंगा। आओ उस बच्चे की प्रार्थना, बड़ी मस्ती लीजिए, लेकिन उस भावना को समझिए, बच्चे के भाव क्या है। उठाओ जरा हाथ, पूरी मस्ती में चलेंगे वर्ल्ड टूर करने मिलके। ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी,
ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी।
ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी,
ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी।
एक बार करवा दे बाबा लीले की सवारी, तेरे संग झूम लूं मैं ये दुनिया घूम लूं मैं।
तेरे संग झूम लूं मैं, ये दुनिया घूम लूं मैं।
राज तालियां बजा के। बच्चे ने कहा बाबा मेरी मां कहती है तेरा लीला घोड़ा हवा से बातें करता है, गाड़ियों की स्पीड कम है, हवाई जहाज की कम है, लेकिन तेरा लीला घोड़ा हवा की बातें करता है। मैं भी देखूं लीला घोड़ा, मैं भी देखूं तेरा घोड़ा कैसी दौड़ लगाता।
मैं भी देखूं तेरा घोड़ा कैसी दौड़ लगाता।
एक बात बताइए, जब मैं फरारी की बात करता हूं आप कन्हैया को क्यों देखते हो? इसने एजेंसी नहीं ले रखी है ना फरारी की। भाई फरारी की एजेंसी इसके पास होती तो घाटा होता इसका, क्योंकि मैं फरारी बिकने पे बाधा डाल रहा हूं। कल भी मैं देखा कला भवन में शीतल भाई बैठे थे, सब लोग बैठे थे, इनको देख रहे थे। मैंने कहा भाई कभी से एजेंसी ले ली कन्हैया ने। देखो ऐसी कोई बात नहीं, मैंने पहले भी कहा बात से बात निकलती है, Bhajan से Bhajan निकलते हैं। कन्हैया ने मुरली बजाई, मुरली श्याम ने बजाई, मुरली श्याम की बजी, यही लिखा जाएगा ना। अब नया तो ये लिखा नहीं जाएगा कि नगाड़ा श्याम ने बजाया, बजाएगा तो मुरली बजाएगा मेरा कन्हैया। अब आप किसी तरीके से कह लो, मैं किसी तरीके से कह लूं, बात की बात है, Bhajan के Bhajan है। जरा हाथ ऊपर करके ताली बजा कर। बच्चे ने कहा मैं भी देखूं लीला घोड़ा कैसी दौड़ लगाता,
मैं भी देखूं लीला घोड़ा कैसी दौड़ लगाता।
जब कोई प्रेमी याद है करता झटपट दौड़ के आता,
जब कोई प्रेमी याद करता झटपट दौड़ के आता।
रोते हुए चेहरों पे लाता, रोते हुए चेहरों पे लाता ये मुस्कान है प्यारी।
रोते हुए चेहरों पे लाता ये मुस्कान है प्यारी।
एक बार करवा दे बाबा लीले की सवारी, तेरे संग झूम
दुनिया घूम लूं मैं,
तेरे संग झूम लूं।
दुनिया घूम लूं
एक बार हाथ ऊपर, दोनों हाथ ऊपर करके ये बात मिलके क्या बात। आ, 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 आ।
इस अर्जी को मजाक में मत टालना, बड़ी गूढ़ बात है। सुनिए बाबूजी, बच्चा बाबा से कह रहा है लीले की सवारी करा, लेकिन अपनी मां की शिकायत भी कर रहा है। कहता बाबा मेरी मां को समझाओ, इससे कुछ भी मांगता हूं तो कहती है तुझे बाबा देगा, बहाने मारती है ये। अब उस बच्चे को क्या मालूम कि मां की गरीबी कैसी है। वो कहता कुछ भी मांगू कहती है बाबा देगा। आपके साथ भी बीती होगी, आपके साथ भी, आपके साथ भी बीती होगी शुभम रूपम। पुराने जमाने में जब आप मां से मांगते होगे मां ये चीज कब मिलेगी, तो मां कहती होगी कि बेटा घबरा मत, बाबा एक दिन देगा तुम्हें ये चीज देगा। बच्चा कहता है कि बाबा मेरी मां को समझाओ, मां कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
माँ कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
मां कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
माँ कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
रूठ गई जो खुशियां हमसे वापस लौटाएगा।
रूठ गई जो खुशियां हमसे वापस लौटाएगा।
उस दिन से मैं देख रहा हूं, उस दिन से मैं देख रहा हूं बाबा राह तुम्हारी।
उस दिन से मैं देख रहा हूँ बाबा राह तुम्हारी।
एक बार करवा दे बाबा लीले की सवारी।
झूम लूं मैं दुनिया घूम लूं मैं, तेरे संग घूम लूं मैं दुनिया घूम लूं मैं।
सुनिएगा आखिरी भाव, बचपन याद करिए, पहला दिन स्कूल का याद करो। घर से ही रोते रोते गए थे, सारा काजल चेहरे पे लगा हुआ था। क्लास में बैठ के इतना रोए थे कि मैडम भी रो पड़ी थी वहां। मैडम ने बड़ी मुश्किल से चॉकलेट पकड़ाई कि देख रोज आएगा, रोएगा नहीं तो चॉकलेट मिलेगी। बच्चा रोज जाना शुरू कर दिया। बच्चे ने मां से पूछा ऐसा कोई बात बता, बाबा को क्या पसंद है कि इसको भी लालच दे दूं, क्या खाता है? मां ने कहा वही खीर चूरमा जो तू चाव से खाता है। बच्चा बोला ठीक है। बच्चे ने बाबा से कहा बाबा सुन, ताली बजाओ ना एक बार।
माँ के हाथ का खीर चूरमा, माँ के हाथ का, अब माँ के हाथ के खाने की बात सुन के देखिए पानी आ रहा मुंह में, देख लीजिए सामने, देख लीजिए कितने भी, और शायद आंखों से भी पानी आ रहा है पुराने जमाने की बात याद करके। देखो माँ का नाम ऐसा होता है, कितना भी कोई अभिनंदन जैसा क्यों ना हो, बड़ी बड़ी मूछों वाले अभिनंदन जैसा क्यों ना हो, लेकिन जब माँ की बात आती है तो उनकी भी आंखें नम हो जाती है। माँ ऐसी ही चीज है जिसके ओठों पे कभी बद्दुआ नहीं होती। एक माँ ही ऐसी होती है जो बच्चों से खफा नहीं होती। बच्चा कहता है कि सुन, माँ के हाथ का खीर चूरमा जिस दिन तू खाएगा,
माँ के हाथ का खीर चूरमा जिस दिन तू खाएगा,
सच कहता है रोमी बाबा भूल नहीं पाएगा।
सच कहता है रोमी बाबा भूल नहीं पाएगा।
फिर क्या होगा? आना जाना लगा रहेगा, आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
एक बार हाथ ऊपर करके कह दो पंकज, आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
कभी तू आएगा कभी मैं आऊंगा और हम सब गाएंगे। हर ग्यारस की ग्यारस हम, हर ग्यारस की ग्यारस तुमसे मुलाकात हो जाए, तुम सामने बैठे हो थोड़ी बात हो जाए,
तुम सामने बैठे हो थोड़ी बात हो जाए, तुम सामने बैठे हो थोड़ी बात हो जाए।
तुम सामने। कौन कौन बात करेगा बाबा से? आज ग्यारस की रात है, जरा दोनों हाथ ऊपर करके कहिए बात। 1 2 3 4। तेरा और मेरा सांवरे ये कैसा नाता है,
ये कैसा नाता है, ये कैसा नाता है,
जो हर ग्यारस की ग्यारस खाटू ले आता है।
खाटू ले आता है, खाटू ले आता है।
हर बार ये दिल कहता है, हर बार ये दिल कहता है कोई करामात हो जाए, हम सामने।
बैठे हो थोड़ी बात हो जाए।
और सारी एकादशियों में सबसे बड़ी एकादशी देवउठनी ग्यारस, सबसे बड़ी देवउठनी। लेकिन फागुन में मेला लगता है। आया जी मेला आया, फागण का मेला आया,
आया जी मेला आया, फागुन का मेला आया।
रंगों का रंग रंगीला, मौसम अलबेला आया।
रंगों का रंग रंगीला, मौसम अलबेला आया।
बाबा से होगी मुलाकात, आया जी आया जी आया जी मेला आया, खाटू का मेला आया।
आया जी मेला आया, खाटू का मेला आया।
आखिरी लाइनें एक बार हाथ ऊपर करके गा दूं, फागण का मेला है, मस्ती ले लीजिए। आखिरी लाइनें गा रहा हूं, जरा हाथ ऊपर करके। 1 2 3 4। ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी,
ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी।
ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी।
ना मैं मांगू खेल खिलौना, ना मैं लाल फरारी।
एक बार करवा दे बाबा लीले की सवारी, तेरे संग झूम लूं मैं,
ये दुनिया घूम लूं, तेरे संग झूम लूं मैं, ये दुनिया घूम लूं मैं।
मैं। राज तालियां बजा के। बच्चे ने कहा बाबा मेरी मां कहती है तेरा लीला घोड़ा हवा से बातें करता है।
गाड़ियों की स्पीड कम है, हवाई जहाज की कम है, लेकिन तेरा लीला घोड़ा हवा की बातें करता है। मैं भी देखूं लीला घोड़ा, मैं भी देखूं तेरा घोड़ा कैसी दौड़ लगाता।
मैं भी देखूं तेरा घोड़ा कैसी दौड़ लगाता।
एक बात बताइए, जब मैं फरारी की बात करता हूं आप कन्हैया को क्यों देखते हो? इसने एजेंसी नहीं ले रखी है ना फरारी की। भाई फरारी की एजेंसी इसके पास होती तो घाटा होता इसका, क्योंकि मैं फरारी की बिकने पे बाधा डाल रहा हूं। कल भी मैं देखा कला भवन में शीतल भाई बैठे थे, सब लोग बैठे थे, इनको देख रहे थे। मैंने कहा भाई कभी से एजेंसी ले ली कन्हैया ने। देखो ऐसी कोई बात नहीं, मैंने पहले भी कहा बात से बात निकलती है, Bhajan से Bhajan निकलते हैं। कन्हैया ने मुरली बजाई, मुरली श्याम ने बजाई, मुरली श्याम की बजी, यही लिखा जाएगा ना। अब नया तो ये लिखा नहीं जाएगा कि नगाड़ा श्याम ने बजाया, बजाएगा तो मुरली बजाएगा मेरा कन्हैया। अब आप किसी तरीके से कह लो, मैं किसी तरीके से कह लूं, बात की बात है, Bhajan के Bhajan है। जरा हाथ ऊपर करके ताली बजाकर। बच्चे ने कहा मैं भी देखूं लीला घोड़ा कैसी दौड़ लगाता,
मैं भी देखूं लीला घोड़ा कैसी दौड़ लगाता।
जब कोई प्रेमी याद है करता झटपट दौड़ के आता,
जब कोई प्रेमी याद करता झटपट दौड़ के आता।
रोते हुए चेहरों पे लाता, रोते हुए चेहरों पे लाता ये मुस्कान है प्यारी।
रोते हुए चेहरों पे लाता ये मुस्कान है प्यारी।
एक बार करवा दे बाबा लीले की सवारी, तेरे संग झूम
लूं मैं दुनिया घूम लूं मैं,
तेरे संग झूम लूं।
लूं मैं दुनिया घूम लूं मैं।
एक बार हाथ ऊपर, दोनों हाथ ऊपर करके ये बात मिलके क्या बात। आ, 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 आ। इस अर्जी को मजाक में मत टालना, बड़ी गूढ़ बात है।
सुनिए बाबूजी, बच्चा बाबा से कह रहा है लीले की सवारी करा, लेकिन अपनी मां की शिकायत भी कर रहा है। कहता बाबा मेरी मां को समझाओ, इससे कुछ भी मांगता हूं तो कहती है तुझे बाबा देगा, बहाने मारती है ये। अब उस बच्चे को क्या मालूम कि मां की गरीबी कैसी है। वो कहता कुछ भी मांगू कहती है बाबा देगा। आपके साथ भी बीती होगी, आपके साथ भी, आपके साथ भी बीती होगी शुभम रूपम। पुराने जमाने में जब आप मां से मांगते होगे मां ये चीज कब मिलेगी, तो मां कहती होगी कि बेटा घबरा मत, बाबा एक दिन देगा तुम्हें ये चीज देगा। बच्चा कहता है कि बाबा मेरी मां को समझाओ, मां कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
माँ कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
मां कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
माँ कहती है एक दिन तू तो लीले चढ़ आएगा।
रूठ गई जो खुशियां हमसे वापस लौटाएगा।
रूठ गई जो खुशियां हमसे वापस लौटाएगा।
उस दिन से मैं देख रहा हूं, उस दिन से मैं देख रहा हूं बाबा राह तुम्हारी।
उस दिन से मैं देख रहा हूँ बाबा राह तुम्हारी।
एक बार करवा दे बाबा लीले की सवारी।
घूम लूं मैं ये दुनिया घूम लूं मैं, तेरे संग घूम लूं मैं ये दुनिया घूम लूं मैं।
सुनिएगा आखिरी भाव, बचपन याद करिए, पहला दिन स्कूल का याद करो। घर से ही रोते रोते गए थे, सारा काजल चेहरे पे लगा हुआ था। क्लास में बैठ के इतना रोए थे कि मैडम भी रो पड़ी थी वहां। मैडम ने बड़ी मुश्किल से चॉकलेट पकड़ाई कि देख रोज आएगा, रोएगा नहीं तो चॉकलेट मिलेगी। बच्चा रोज जाना शुरू कर दिया। बच्चे ने मां से पूछा ऐसा कोई बात बता, बाबा को क्या पसंद है कि इसको भी लालच दे दूं, क्या खाता है? मां ने कहा वही खीर चूरमा जो तू चाव से खाता है। बच्चा बोला ठीक है। बच्चे ने बाबा से कहा बाबा सुन, ताली बजाओ ना एक बार, मां के हाथ का खीर चूरमा, मां के हाथ का। अब मां के हाथ के खाने की बात सुन के देखिए पानी आ रहा मुंह में, देख लीजिए सामने।
देख लीजिए कितने भी, और शायद आंखों से भी पानी आ रहा है पुराने जमाने की बात याद करके। देखो माँ का नाम ऐसा होता है, कितना भी कोई अभिनंदन जैसा क्यों ना हो, बड़ी बड़ी मूछों वाले अभिनंदन जैसा क्यों ना हो, लेकिन जब माँ की बात आती है तो उनकी भी आंखें नम हो जाती है। माँ ऐसी ही चीज है जिसके ओठों पे कभी बद्दुआ नहीं होती। एक माँ ही ऐसी होती है जो बच्चों से खफा नहीं होती। बच्चा कहता है कि सुन, माँ के हाथ का खीर चूरमा जिस दिन तू खाएगा,
माँ के हाथ का खीर चूरमा जिस दिन तू खाएगा,
सच कहता है रोमी बाबा भूल नहीं पाएगा।
सच कहता है रोमी बाबा भूल नहीं पाएगा।
फिर क्या होगा? आना जाना लगा रहेगा, आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
एक बार हाथ ऊपर करके कह दो पंकज, आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
आना जाना लगा रहेगा, होगी पक्की यारी।
कभी तू आएगा कभी मैं आऊंगा और हम सब गाएंगे। हर ग्यारस की ग्यारस हम, हर ग्यारस की ग्यारस तुमसे मुलाकात हो जाए, तुम सामने बैठे हो थोड़ी बात हो जाए,
तुम सामने बैठे हो थोड़ी बात हो जाए, तुम सामने बैठे हो थोड़ी बात हो जाए।
तुम सामने। कौन कौन बात करेगा बाबा से? आज ग्यारस की रात है, जरा दोनों हाथ ऊपर करके कहिए बात। 1 2 3 4। तेरा और मेरा सांवरे ये कैसा नाता है,
ये कैसा नाता है, ये कैसा नाता है,
जो हर ग्यारस की ग्यारस खाटू ले आता है।
खाटू ले आता है, खाटू ले आता है।
हर बार ये दिल कहता है, हर बार ये दिल कहता है कोई करामात हो जाए, हम सामने।
बैठे हो थोड़ी बात हो जाए।
और सारी एकादशियों में सबसे बड़ी एकादशी देवउठनी ग्यारस, सबसे बड़ी लेकिन फागुन में मेला लगता है। आया जी मेला आया, फागण का मेला आया,
आया जी मेला आया, फागुन का मेला आया।
रंगों का रंग रंगीला, मौसम अलबेला आया।
रंगों का रंग रंगीला, मौसम अलबेला आया।
बाबा से होगी मुलाकात, आया जी आया जी आया जी मेला आया, खाटू का मेला आया।
आया जी मेला आया, खाटू का मेला आया।
आखिरी लाइनें एक बार हाथ ऊपर करके गा दूं। फागण का मेला है, मस्ती ले लीजिए। आखिरी लाइनें गा रहा हूं, जरा हाथ ऊपर करके। 1 2 3 4।